नमस्कार दोस्तों, हर मनुष्य अपने जीवन में सुख, शांति और समृद्धि की कामना करता है। इसके लिए वो कड़ी मेहनत भी करता है, लेकिन कभी-कभी मेहनत का फल उतना नहीं मिलता जितना मिलना चाहिए। इसलिए लोग घर में वास्तु और ज्योतिष के उपाय करते हैं। वैसे तो धन वृद्धि के लिए Money plant को लगाने की बात कही जाती है, वहीं फेंगशुई में भी एक ऐसे पौधे के बारे में बताया गया है जो इससे भी कारगर है। तो दोस्तों आज हम इस वीडियो में जिस प्लांट के बारे में बताने जा रहे हैं वो पैसों को चुंबक की तरह अपनी ओर खींचता है। उस पौधे का नाम crassula plant है। तो आइए जानते हैं इस पौधे के बारे में और ये कैसे फायदा देता है। अधिकतर लोगों को इस पौधे के बारे में पता नहीं होगा। क्रासुला को मनी ट्री भी कहा जाता है। फेंगशुई में इसका विशेष महत्व है। पैसों को अपनी ओर आकर्षित करने वाले इस पौधे की पत्तियां चौड़ी और मुलायम होती हैं। इनका रंग लाल और पीला होता है। crassula plant की सबसे खास बात यह है कि इसकी पत्तियां ना ही जल्दी टूटती हैं और ना ही मुरझाती हैं। इस पौधे की अधिक देखभाल की जरूरत भी नहीं होती। फेंगशुई के अनुसार इस पौधे को घर के मुख्य द्वार के दाईं तरफ लगाएं। इससे आपके घर में धन की आवक बढ़ने लगेगी। जिस भी घर में ये पौधा होता है वहां अब अच्छी ऊर्जा का वास होता है। इस पौधे को लगाने से पैसे के साथ साथ घर में हर तरह की सुख शांति भी बरकरार रहेगी। यदि आपके घर में कोई भय बाधा है तो वो भी दूर होगी। साथ ही घर में प्रेम भाव का वातावरण बनने लगेगा। crassula plant घर में लगाने से मानसिक बीमारियां दूर होती हैं। साथ ही ये पौधा मेंटल एबिलिटी और और कंसंट्रेशन को भी बढ़ाता है। ये किसी इंसान की प्रोडक्टिविटी को पंद्रह प्रतिशत तक बढ़ा सकता है। एक अध्ययन के अनुसार घर में लगाए गए इस तरह के प्लांट को ब्लड प्रेशर कंट्रोल कहा जाता है और हार्ट हेल्थ भी बनी रहती है। इस खास पौधे की विशेषता यह है कि इसमें तीन चार दिनों के बाद पानी डालेंगे तो भी ये हरा भरा ही रहेगा। crassula plant को आप घर में कहीं पर भी रख सकते हैं। इसको न अधिक धूप की जरूरत होती है और न ही छांव की। अगर किसी घर में धन की कमी, घर में पैसे न टिकना या फिर जी तोड़ मेहनत करने के बाद भी उम्मीद के अनुसार परिणाम नहीं मिलते हैं तो ये पौधा आपकी समस्या को दूर कर सकता है। फेंगशुई और vastu shastra के अनुसार धन आकर्षण व सुख समृद्धि के लिए ये पौधा हजार गुना लाभदायक है।
की और भी जानकारी लेने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन दबाएं। अगर आप ये वीडियो फेसबुक पर देख रहे हैं तो वीडियो को लाइक और शेयर करें। साथ ही अपनी राय कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। धन्यवाद।